Hello friends, welcome to Studybuzz. काफी सारे MBA कॉलेजेस का जो सिलेक्शन प्रोसेस होता है उसमें एक कंपोनेंट होता है which is group discussion. Group discussion आपका कंडक्ट किया जाता है जिसमें 10 से 12 लोग होते हैं। आप लोगों को एक टॉपिक दे दिया जाता है जिसके ऊपर आपको एक ग्रुप में डिस्कशन करना होता है, उसके बेसिस पे कॉलेज आपको मार्क्स देता है। तो बहुत सारे स्टूडेंट्स का ये क्वेश्चन रहता है, सर जीडी हम लोग कैसे क्रैक करें, इतने सारे लोगों के बीच में वो क्या टिप्स और ट्रिक्स हैं जिसकी वजह से हम लोग सेलेक्ट हो पाए, अपनी बात को इतने सारे लोगों के सामने रख पाए। एंड बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट्स आते हैं जो कहते हैं सर हमारा वॉइस लो है, हम इंट्रोवर्ट है, तो जीडी में पार्टिसिपेट कैसे करें, हमें कितनी बार जीडी में एंटर करना चाहिए, सर जीडी स्टार्ट करना एडवांटेज है डिसएडवांटेज है। तो इस वीडियो में मैं आपको सारे के सारे इंपॉर्टेंट टिप्स बताने वाला हूं, कुछ टॉपिक्स बताने वाला हूं जो आपके लिए पूरे के पूरे जीडी प्रोसेस में हेल्पफुल रहेंगे। So my name is Saurabh Kothari, let's start. Video start करने से पहले आपको एक अपडेट देता हूं। अगर आप इस साल MBA कॉलेज से कॉल एक्सपेक्ट कर रहे हो या फिर आपको कॉल्स आनी स्टार्ट हो गई है तो हमारा GD-PI-WAT का एक्सक्लूसिव बैच स्टार्ट हो रहा है ट्वेंटियथ ऑफ जनवरी से। अगर आप ये बैच बाद में देख रहे हो तो आप लेटर ऑन भी इस बैच को ज्वाइन कर सकते हो। इस बैच में सारी की सारी लाइव क्लासेस आपकी कंडक्ट होंगी जो सेवन टू एट पीएम चलेंगी, जिसमें आपको एक एक इंपॉर्टेंट चीज के बारे में लेक्चर प्रोवाइड होगा। आपको क्लास में बताया जाएगा अपने इंटरव्यू आंसर्स कैसे फ्रेम करने हैं, किस तरह से अपनी स्टोरी को नरेट करना है, किस तरह से बिल्ड करना है, जो भी इंपॉर्टेंट चीजें होती हैं, चाहे वो जीडी से रिलेटेड हो, एसे राइटिंग के रिलेटेड हो, एसओपी राइटिंग हो, सारी की सारी चीजें लाइव क्लासेस में आपके साथ डिस्कस होंगी। एंड अगर आप इस बैच को बाद में भी ज्वाइन करते हो तो हर एक लेक्चर की वीडियो रिकॉर्डिंग आपको मिलेगी एंड ये सारी की सारी रिकॉर्डिंग्स थर्टीएथ अप्रैल तक अवेलेबल रहेंगी, जब तक आपके सारे इंटरव्यूज कंप्लीट हो जाएंगे। जो बैच स्टार्ट हो रहा है वो ट्वेंटी जनवरी से स्टार्ट हो रहा है, फिफ्टींथ मार्च तक चलेगा, टू मंथ्स का बैच चलेगा, जिसमें आपके सारे के सारे इंपॉर्टेंट इश्यूज टॉपिक्स पे लाइव सेशंस कंडक्ट होंगे। हम आपको नॉलेज लाइव सेशंस भी प्रोवाइड करेंगे जिसमें MBA स्ट्रीम्स के बारे में हम लोग बात करेंगे। मान लो आप इंटरव्यू में बोलते हो मुझे MBA इन फाइनेंस करना है, तो फाइनेंस के आसपास क्या-क्या क्वेश्चंस आपसे पूछे जा सकते हैं, मार्केटिंग के आसपास क्या-क्या क्वेश्चन हो सकते हैं, ऑपरेशंस, एचआर, आईटी, तो हर फील्ड को हम लोग यहाँ पे कवर अप करने वाले हैं। आपके रिज्यूमे बिल्डिंग में हेल्प करेंगे, आपका प्रोफाइल डेवलपमेंट होगा ताकि इंटरव्यू में आप बेटर तरीके से आंसर कर पाओ। आपको current affairs and business awareness के भी लाइव सेशंस मिलेंगे ताकि भाई जितनी भी इंपॉर्टेंट चीजें आसपास हो रही है, आपको पता है आज की डेट में जो भी MBA interviews होते हैं वहां पे भाई इंपॉर्टेंट करंट अफेयर्स के आसपास भी डिस्कशन होता है ताकि ये चेक किया जाए कि आप कितना ज्यादा अवेयर हो। इसके साथ आपको one live mock interview provide होगा बाय द एक्सपर्ट्स। भाई यहां पे क्या चीज होगी, जो लोग ऑलरेडी टॉप कॉलेजेस में आईआईएम अहमदाबाद, बेंगलोर, कलकत्ता, एफएमएस, एक्सिलरी या फिर ऐसे लोग जो इंडस्ट्री में बहुत सालों से काम कर रहे हैं, वो आपका लाइव मॉक इंटरव्यू लेंगे with detailed analysis and feedback. आपने क्या चीज अच्छी बोली, कौन से पैरामीटर पे आपको इंप्रूव करना है, आपके टोटल कितने मार्क्स आते हैं, हर एक चीज आपको यहाँ पे प्रोवाइड होगी। तो ये मॉक इंटरव्यू आपको फाइनल इंटरव्यू से पहले आपको काफी ज्यादा रेडी कर देगा। इसके बाद वैट, जीडी कराएंगे हम लोग, आपको केस बेस्ड डिस्कशंस कराएंगे, एक्सटेम्परे कराएंगे, एसओपी राइटिंग, तो हर एक चीज जो आपको GD-PI batch में चाहिए वो सारी की सारी चीज आपको प्रोवाइड होगी। इस बैच का फीस थर्टी फाइव है, बट फर्स्ट 200 स्टूडेंट्स के लिए ये batch अवेलेबल है जस्ट वन ट्रिपल नाइन, जिसमें आपके सारे के सारे लाइव सेशन, सारे PDF, GD, WAT, SOP, profile building, knowledge session, current affairs, live mock interview, हर एक चीज इंक्लूडेड है। तो अगर आपको ये batch ज्वाइन करना है, आप वेबसाइट पर चले जाओ studybuzz dot co dot in, नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने आपको लिंक प्रोवाइड करा हुआ है, ठीक है। Now let's begin with the topic.
करते हैं सबसे पहले डूज एंड डोंट से। देखो भाई, फर्स्ट थिंग हमें ये समझनी है कि group discussion is not equivalent to a debate, ठीक है। ग्रुप डिस्कशन में एक ग्रुप है, उनके बीच में कुछ टॉपिक दिया गया है, उस पर डिस्कशन करना है। तो अपनी वॉइस को बहुत ज्यादा तेज नहीं बोलना है, बहुत ज्यादा ऐसा नहीं कि भाई चिल्ला रहे हो आप, नहीं, ये सब क्वालिटीज एक अच्छे ग्रुप डिस्कशन लीडर की नहीं होती है। तो आपको भाई जब आप ग्रुप डिस्कशन में बैठे हो तो कुछ चीजों का ध्यान रखना है, वो हम यहाँ पे डिस्कस करते हैं, ठीक है। सबसे पहले भाई कोशिश करो कि आप टॉपिक को इंट्रोड्यूस करो। अगर भाई आपको टॉपिक मिला है एंड आपको टॉपिक के बारे में काफी कुछ पता है तो उस टॉपिक को इंट्रोड्यूस करो, इंट्रोड्यूस करो एक ब्रॉड मैनर में, ठीक है। तो मान लो फॉर एग्जांपल एक टॉपिक आता है, जैसे मान लो GST is good for India, yes और नो। तो आप ऐसा मत बोलो सीधा कि ये yes it is good, no. आप जीएसटी के बारे में बताओ कि जीएसटी कौन सा अमेंडमेंट था जो इंट्रोड्यूस हुआ, पूरे वर्ल्ड में कितनी कंट्रीज में जीएसटी है, फिर हमारी कंट्री का जो जीएसटी है that is one of the most complex GST, हमारे इतने रेट स्लैब्स है। According to this now we should understand and analyse whether this is good for our economy और नॉट। तो आपने क्या करा, आपने टॉपिक का इंट्रोडक्शन दे दिया, आपने डायरेक्शन दे दी एंड इस वजह से आपको कुछ अच्छे मार्क्स यहाँ पे मिल जाएँगे। उसके बाद क्वेश्चन ये आता है, सर कितनी बार जीडी बोले? भाई अगर मान लो एक 10 मिनट्स का जीडी है तो मेरा जो सजेशन रहता है वो ये रहता है 10 मिनट्स के जीडी में आइडियली अगर आप भाई 3 टू 4 टाइम्स बोल लेते हो that is very good. आपको भाई जीडी के अंदर एक बात ध्यान रखना, कोई बोलने नहीं देगा, आपको अपना मौका खुद बनाना पड़ेगा, ठीक है। इसके बाद भाई बच्चे काफी बोलते हैं सर अगर मान लो हमने जीडी में फॉर में बोल दिया या अगेंस्ट में बोल दिया तो क्या हम स्टैंड चेंज कर सकते हैं? डेफिनेटली कर सकते हो। आप बोल सकते हो that these are the points which are in favour of the topic, but at the same time I also believe that these are the other points which we should also discuss, या that is the other side of the coin where we can highlight. तो इस तरह से आप करके अपने फॉर और अगेंस्ट दोनों के पॉइंट बोल सकते हो। जब आपको पता चल रहा है कि लास्ट के 2 मिनट या 3 मिनट बचे हैं तो आपको as a group leader responsibility लेनी पड़ती है एंड बोलते हो that I now I believe that we are coming to end of discussion, so I would like to conclude the topic. तो इसका मतलब लास्ट के 2 मिनट में आपने क्या करा, आपने कंक्लूजन दे दिया एंड डेफिनेटली आप यहाँ पे कुछ अच्छे मार्क्स ले गए हो। इसके अलावा और क्या-क्या चीजें जो हमें जीडी में ध्यान रखनी है, सबसे पहले भाई आई कांटेक्ट, आई कांटेक्ट बना के रखना है एंड आई कांटेक्ट लोगों से सबसे बनाना है। बहुत बार ऐसा होता है वन ऑन वन हो रहा है, नहीं, वन ऑन वन इंटरेक्शन नहीं करना है, you are talking to a group, आपके सामने 10 से 12 लोग बैठे हुए हैं तो you have to discuss, filter out and आप सबके साथ अपना आई कांटेक्ट मेंटेन करो। सेकंड थिंग, हैंड मूवमेंट्स, अपने भाई जितने भी नॉन वर्बल जेस्चर्स हैं, उनको भाई काफी अच्छे से यूज करना है, अपना हैंड यूज करना है, फिंगर पिन पॉइंट किसी पे नहीं करनी है, ठीक है। तो अपने पूरे हैंड ब्रॉड करके आप किसी की तरफ करोगे, that looks more sober rather than pointing a finger, ठीक है। अब अगर मैं मान लो डोंट की बात करूं, तो डोंट की अगर मैं बात करूं तो नो पिन पॉइंटिंग। ऐसा नहीं है कि भाई आपने पिन पॉइंटिंग करनी स्टार्ट कर दी है, आप भाई फिंगर कर रहे हो, वन ऑन वन कॉन्वर्जेशन है, नो, ये सब चीजें एकदम नेगेटिव है, आपके मार्क्स एकदम कट जाएँगे, ठीक है। नेक्स्ट चीज जो है, अगर मान लो आपको टॉपिक के बारे में बिल्कुल आइडिया नहीं है, तो भाई आपको अगर टॉपिक के बारे में आइडिया नहीं है तो आप उस पर इंट्रोडक्शन मत दो। ऐसा मत करो कि भाई वेग इंट्रोडक्शन दे रहे हो, तो ऐसा ना हो कि इंट्रोडक्शन देने का पर्पस था मार्क्स लेना, बट यहाँ पे मार्क्स चले गए, ठीक है। उसके बाद भाई नो पर्सनल एग्जांपल्स। बहुत बार मैंने देखा है भाई जीडी में बच्चे बोल रहे होते हैं, कोई टॉपिक आता है और बच्चे बोलने लगते हैं in my family this is used to happen या I use to do like this. भाई आपको एक ग्रुप डिस्कशन करना है, you are sitting at a managerial position, आप फ्यूचर में मैनेजर बनोगे, अपने पर्सनल एग्जांपल मत दो। अगर आपको भाई कोई कॉर्पोरेट या कुछ फेमस एग्जांपल पता है वो आप कोट करो, but do not, do not भाई ब्रिंग पर्सनल एग्जाम्पल्स। तो जब भी आप जीडी में बात करते हो इस चीज का याद रखना रूल, भाई आप सबसे पहले पूरे वर्ल्ड वाइड बात करते हो, वर्ल्ड वाइड के बाद आप कंट्री पे आते हो, कंट्री के बाद भाई आप सोसाइटी पे आते हो, सोसाइटी के बाद फैमिली पे आते हो, एंड फैमिली के बाद लास्ट में आई पे आते हो, ठीक है। तो कोशिश करना जितना अपने टॉपिक को ब्रॉड रखोगे उतना आपका बेटर रहेगा। अब भाई नेक्स्ट क्या होता है, किसी को भी भाई कट मत करो। कट मतलब आपको कोई बात बोल रहा है तो ऐसा मत बोलो नहीं I am speaking, ठीक है। तो आपको ना जीडी में एंटर करने की आर्ट आनी चाहिए। देखो group discussion is an art, ठीक है। अब मान लो कोई एक बंदा है, अब ध्यान से समझना जो आपको एक पॉइंट समझाने की कोशिश कर रहा हूं, तो मान लो कोई बंदा है वो बार बार बोल रहा है और वो अच्छा स्पीकर है, ठीक है। अब आप कैसे उसको कट करके अपनी बात रखोगे, तो उसके दो तरीके हैं। सबसे पहला आप देखना ह्यूमन साइकोलॉजी ये कहती है कि जब भी कोई बात बोल रहा है आप बोल दो आई एग्री टू दिस. तो जैसे मान लो मैं हूं, मैंने एक बात बोली कि GST is good for the economy because it will help to remove all the indirect taxes, तो आपको क्या बोलना है, आपको बोलना है a great point said by my friend, I would also like to add. तो जैसे ही आप उसके सिंक में आ जाओगे ना तो वो बंदा ऑटोमेटिकली चुप हो जाएगा, वो सोचेगा हाँ यार ये मेरे बिहाफ पे बोल रहा है, तो आपको बोलने का मौका मिलेगा, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल अगर आपको मान लो किसी को कट करना भी है आपका पॉइंट उससे मैच नहीं करता, ठीक है, मान लो इन द सेम मैनर, मान लो मैंने बोला GST is good for the economy and आप इस बात से एग्री नहीं करते, तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे indeed but I would like to differ in this manner. तो आपको बड़े हम्बल तरीके से जीडी में एंटर करना है। आप शाउट करके एंटर करोगे तो एग्जामिनर आपके मार्क्स काट लेगा। तो वो आपकी यही आर्ट देख रहा है कि आपकी लीडरशिप स्किल्स कैसी है।
ठीक है, तो लीडरशिप स्किल्स कैसे पता चल रही है? आप टॉपिक को इंट्रोड्यूस कर रहे हो, आप पोलाइटली बार-बार एंटर कर रहे हो। आप ये भी कर सकते हो कि आपने मान लो आपने देखा जीडी में आपकी कमांड बनी हुई है, आपने दो या तीन बार बोल लिया है एंड दो या तीन स्टूडेंट्स ऐसे हैं जो कोशिश कर रहे हैं बोलने की बट उन्हें मौका नहीं मिल रहा, तो आप ग्रुप को बोल सकते हो आई थिंक these candidates या these friends also have something to say. ठीक है, तो उससे आपको क्या पता चला कि आप एक लीडर हो, आप पूरी टीम में सबको मौका दे रहे हो, तो इस तरह से। लेकिन ये ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने खुद तो बोला नहीं है, आप बोल रहे हो I would like to give him a point, तो ये बहुत थिन लाइन है, आपको समझनी पड़ेगी कि दो या तीन बार मैं बोल चुका हूं, मेरा कंटेंट जा चुका है, अब मैं क्या करूं, अब मैं कंट्रीब्यूट करता हूं ग्रुप में, मैं किस तरह से कंट्रीब्यूट करता हूं कि भाई मैं बोल रहा हूं कि these fellows, uh, fellow guys will also like to add some point. या फिर कभी-कभी ऐसा हो सकता है कि भाई टॉपिक जो है बिल्कुल डिफरेंट डोमेन में चला गया है, बात को समझ रहे हो, टॉपिक है जीएसटी के ऊपर और लड़ाई हो गई है पॉलिटिक्स के ऊपर, ठीक है, तो you can say I think that we are diverting from the topic and we should come back on this. या फिर मान लो आपके दिमाग में कोई नया पॉइंट आया तो what you can say कि भाई I think we have discussed a lot on this topic. I would like to add a new dimension to this topic and I would like to discuss on this part as well. ठीक है, तो आपने क्या करा, एक नया एंगल दे दिया। तो इससे क्या पता चल रहा है कि जो लीडरशिप की क्वालिटी होती है, जो लीडरशिप की एक कैरेक्टरिस्टिक्स होती हैं, एट्रीब्यूट्स होते हैं, वो आपके अंदर है। आप भाई एक ग्रुप को लीड कर पा रहे हो, आप एक डायरेक्शन दे पा रहे हो किस डायरेक्शन में डिस्कशन करना है, आप भाई कंक्लूजन तक आ रहे हो, ऐसा नहीं है वेग छोड़ रहे हो, आप भाई समरी कर रहे हो टॉपिक की। तो ये आपकी जीडी में इंप्रूव करते हैं। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है जो मैं आपके साथ डिस्कस कर रहा हूं। अब बात कर रहा हूं type of GD topics. Type of GD topics जो है, उससे पहले भाई ये समझो टाइप ऑफ पीपल कौन होते हैं। अगर आप एक जीडी में बैठे हो तो उसमें आपको कुछ डिफरेंट टाइप के लोग मिलेंगे। सबसे पहले आपको मिलेगा इंटेलेक्चुअल, ठीक है, तो इंटेलेक्चुअल जो होता है, आपको पहले सारे के सारे नाम बताता हूं, देन आपके सामने एक सेल्स पर्सन होगा, ठीक है, फिर आपके साथ एक स्पेक्टेटर होगा, फिर आपके सामने एक गेट कीपर होगा और एक होगा बुचर, ठीक है। अब क्या डिफरेंस है इनमें? इंटेलेक्चुअल होता है जिसे भाई टॉपिक की मैक्सिमम नॉलेज है, ठीक है, जीडी में आप बैठे हुए हो, एक बंदा ऐसा होगा जिसे सब कुछ नॉलेज है, हो सकता है वो आप ही हो, ठीक है, तो वो इंटेलेक्चुअल है। सेल्स पर्सन कौन होता है जिसे टॉपिक के बारे में नहीं पता, बट वो क्या करता है, वो कन्विंस करना जानता है, मतलब वो इंटेलेक्चुअल की बात सुन रहा है एंड अपने वर्ड्स में उसी बात को ग्रुप के सामने प्रेजेंट कर रहा है in a convincing manner. Spectator जो है वो भाई सिर्फ देखे जा रहा है, he is watching everybody and वो कुछ बोल नहीं रहा है, ठीक है। गेट कीपर कौन होता है जो बार बार कभी देखना जीडी में बोलेगा please come back to the topic या please come back to the topic, जो टाइम को बार बार चेक करता है। एंड बुचर कौन होता है जो हर किसी की बात को कट करता है, ठीक है, जो क्रिटिक होता है, हर किसी, किसी को बात को एग्री नहीं कर रहा, चिल्ला रहा है। तो जो स्पेक्टेटर है, गेट कीपर है, बुचर है, इनका सिलेक्शन नहीं होता। तो आपको या तो इंटेलेक्चुअल वाली कैटेगरी में आना है या सेल्स पर्सन वाली कैटेगरी में आना है। अगर आपको टॉपिक की नॉलेज है तो गो फॉर इट, इंट्रोड्यूस करो टॉपिक को, डायरेक्शन दो पूरे के पूरे जीडी को। एंड अगर आपको लगता है नहीं इस टॉपिक पर आपको नॉलेज ज्यादा नहीं है, तो उस केस में क्या करना है, आप सेल्स पर्सन बन जाओ, आप टॉपिक को समझो, जो ग्रुप कह रहा है उन्हीं पॉइंट्स को प्लस माइनस करके अपने पॉइंट को बार-बार प्रेजेंट करो। तो ये आपको लोगों को पता चल गया। अब GD के टॉपिक आजकल कैसे आ रहे हैं MBA कॉलेजेस में, तो भाई किस तरह के आ सकते हैं। सबसे पहले तो भाई करंट टॉपिक कोई आ सकता है, जैसे मान लो जीएसटी है, अभी आपको सारे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स बताऊंगा, या फिर आपके सामने एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक आ सकते हैं, बिल्कुल एब्स्ट्रैक्ट, आपको कुछ नहीं पता टॉपिक क्या कहना चाह रहा है, रेड is blue, तो क्या बोले इस पे, तो इन सब पे मैं अभी आपके साथ डिस्कशन करूंगा। या फिर आपके सामने आ सकता है फैक्चुअल, ठीक है, फैक्चुअल जैसे, अ, youth are required in Indian politics, तो this is a factual, this is not current, this is not abstract, ये एक नॉर्मल टॉपिक है जिस पर आप डिस्कशन कर सकते हो। या फिर क्या हो सकता है आपके सामने मैनेजमेंट रिलेटेड टॉपिक्स, ठीक है, मैनेजमेंट रिलेटेड टॉपिक क्या होते हैं, वुमेन आर बेटर मैनेजर्स, अब ये आपको GD का टॉपिक दे दिया, ठीक है। या फिर MBA is not required in doing business, तो ये सारे मैनेजमेंट के टॉपिक्स हैं। फिफ्थ आपको भाई मिल सकता है ग्रुप टास्क। आप देखना ग्रुप टास्क मिलते हैं। ग्रुप टास्क में क्या होता है कि आपको एक टास्क दे दिया, आपको एक केस दे दिया, उस केस को भाई सब लोग पढ़ेंगे और उस केस को पढ़ने के बाद वो ग्रुप उस केस के ऊपर डिस्कशन करेगा। मान लो आपको एक केस स्टडी दे दी एंड उस केस स्टडी को पढ़ने के बाद अपने ग्रुप जो अपने इनपुट देगा एंड एंड पे एक कंक्लूजन पे आएगा। तो ये मेजर मेजर आपके टाइप्स रहेंगे GD में इस साल एंड इन्हीं पे आपको मेहनत करनी है। तो सबसे पहले बात करते हैं इंपॉर्टेंट करंट टॉपिक्स कौन-कौन से जो आपसे इस साल GD में पूछे जा सकते हैं। तो एक एक करके डिस्कस करते हैं। सबसे पहले है whether digital education has taken over traditional education. आज के डेट में आप देख रहे हो भाई जो ट्रेडिशनल कोचिंग इंस्टीट्यूट से आजकल हर चीज स्मार्ट होती जा रही है, स्कूल से स्मार्ट होते जा रहे हैं, तो डिजिटल एजुकेशन का ट्रेंड बढ़ता जा रहा है। काफी सारे ऐसे इंस्टीट्यूट्स हैं जो इसमें एंटर कर रहे हैं, बच्चे जो हैं वो डिजिटल एजुकेशन को प्रेफर कर रहे हैं। इसमें क्या-क्या रीजंस है, रीजंस क्या है कि आपका टाइम सेव हो रहा है, ट्रैवलिंग टाइम बच रहा है। ड्रॉबैक क्या है, ड्रॉबैक ये है कि भाई जो एजुकेशन है, जो कोचिंग का पर्पस है वही डिफीट हो जाता है। कोचिंग का पर्पस क्या है, एजुकेशन का पर्पस क्या है कि एक ट्रेनर सिखा रहा है, बट वो जब चीजें डिजिटल हो जाती हैं तो कंट्रोल आपके हाथ में आ जाता है, आप कभी भी अपनी क्लास को बंद कर सकते हो, जा सकते हो। तो इस तरह से अपने पॉइंट को यहाँ पे पुट करना है। Second, bullet train, does India really need it? तो इस पे आप क्या डिस्कशन करोगे कि अभी करंट इकोनॉमिक सिचुएशन क्या है, बुलेट ट्रेन अभी कौन-कौन सी कंट्रीज में चल रही है, इंडिया में क्या इतने फास्ट ट्रैक्स अवेलेबल हैं, तो ये सारे पॉइंट्स हैं। देन ये काफी इंपॉर्टेंट टॉपिक है स्टैचू ऑफ यूनिटी, काफी ज्यादा इस पे कंट्रोवर्सी भी चल रही है, लोगों के ओपिनियंस बहुत वेरी कर रहे हैं कि भाई ये बनाना चाहिए था या फिर ये जो 2900 करोड़ रुपीस खर्च हुए हैं, मतलब लगभग 3000 करोड़ के आसपास ये पैसा वेस्ट हुआ है, ठीक है। उसके बाद आपको पता है बीच में एक रूलिंग आई थी सुप्रीम कोर्ट की कि सिनेमा हॉल्स में नेशनल एंथम चलेगा एंड सब लोग खड़े होते थे। आप देखते हो जब भी आप मूवी देखने जाते हो नेशनल एंथम चलता है, ठीक है, उस पर हम लोग डिस्कशन करेंगे। देन है GST, really a one nation one tax system. हमारी कंट्री में जो जीएसटी है वो one of the most complex है, अगर आपको पता हो पूरे वर्ल्ड में, तो इस पे आपको अपना ओपिनियन फॉर्म करना है। फिर आपको पता है वॉलमार्ट एंड फ्लिपकार्ट की जो डील हुई है वो one of the biggest e commerce deal है, तो इससे इंडिया में क्या इंपैक्ट पड़ेगा, स्टार्टअप कल्चर को और बूम मिलेगा, लोगों को लगेगा अपनी कंपनीज बेच दो, फॉरेन एफडीआई और इंडिया में आएंगे, तो इन सब पे क्या आपका ओपिनियन बनता है। उसके बाद में इंडिया की पॉपुलेशन जो है कॉन्टिन्यूसली बढ़ती जा रही है, तो should India adopt a one child policy, इसके प्रोज एंड कॉन्स क्या होंगे, क्या ये हमारी फ्रीडम को हाइड कर रहा है, या फिर भाई गवर्नमेंट को ऐसे रिस्ट्रिक्शन लानी चाहिए ताकि फ्यूचर जो है वो सस्टेनेबल डेवलपमेंट में इन्वॉल्व रहे। देन आपके भाई चाइनीज गुड्स, आपको पता है वर्ल्ड में ट्रेड वॉर चल रही है यूएस अमेरिका में, यूएस कह रहा है चाइना की वजह से हमारी कंट्री पीछे जा रही है, एंड चाइना जो है पूरे पूरे वर्ल्ड में अपना एक डोमिनेंस बना रहा है, तो क्या इंडिया को इससे खतरा है? फिर आपको पता है बहुत ज्यादा भाई इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के ऊपर चल रही है डिमांड, तो आपको बताना है क्या इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के लिए इंडिया रेडी है, कैसे चार्जिंग होगी, क्या क्या फैसिलिटीज हैं, स्पीड क्या रहेगी, टेस्ला जैसी कंपनीज हैं उनका क्या इन्वॉल्वमेंट रहेगा, इंडिया की जो कंपनीज हैं वो किस तरह से अपने आप को इनोवेट करे, लोगों का क्या इन्वॉल्वमेंट होना चाहिए, ये सारी चीजें। फिर सोशल मीडिया जो है आजकल आपको पता है बहुत ज्यादा फेक प्रोपोगंडा, फेक न्यूज के लिए यूज हो रहा है, तो क्या एक्चुअल में कनेक्ट हो रहे हैं, चाहे सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म हो, फेसबुक हो, ट्विटर हो या फिर इंस्टाग्राम हो, इनका रियल पर्पस क्या है, क्या लोग सिर्फ अपने शो के लिए वो यूज कर रहे हैं या they actually want to connect with people. फिर है एफडीआई जो है वो रिटेल में आ रहा है, उसकी क्या रेलिवेंस है, क्या जो छोटे शॉपकीपर्स है उनका नुकसान होगा, जो किराना स्टोर्स है उनके लिए बेनिफिट है या लॉस है, ठीक है। तो इसमें आप काफी सारी चीजें डिस्कस कर सकते हो कि इस तरह के क्वेश्चन रेज हुए थे जब 1991 में एलपीजी हुआ था, लिबरलाइजेशन, प्राइवेटाइजेशन, ग्लोबलाइजेशन, उस टाइम भी लोगों ने क्वेश्चन रेज करे थे, बट आज की डेट में वो काफी अच्छा है। फिर आपका आ रहा है can we dream of hosting the Olympics. Olympics की बात इसलिए आ रही है क्योंकि भाई हमारी कंट्री में कॉमनवेल्थ होस्ट हो चुका है, अभी हॉकी वर्ल्ड कप हुआ था, तो ये जिस तरह से इवेंट्स हो रहे हैं, तो क्या हम अभी एज अ कंट्री रेडी है ओलंपिक्स के लिए? अगर है तो क्यों है, एंड नहीं है तो क्यों नहीं है? ओलंपिक्स होस्ट करने से अच्छा क्या ये नहीं होगा कि हम पुअर पीपल के लिए दो स्कीम बनाएं? तो ये इस चीजों पे आपको डिस्कस करना है। फिर आपका है merits and demerits of cashless economy. Cashless economy के क्या बेनिफिट्स हैं, डिजिटल ट्रांजेक्शंस हो रही हैं, उसका क्या क्या फायदा है। तो फायदा आपको पता है कि आपको भाई कैश कैरी नहीं करना पड़ता, आप इजीली ट्रांसफर कर सकते हो, बट इसके ड्रॉबैक्स क्या हैं? इतने सारे केसेस आने लगे हैं जहां पे भाई मनी लॉस हो रहा है, कैश जा रहा है, लोगों को पता नहीं चल रहा, people are not aware, they are not educated, तो डीमोनेटाइजेशन का क्या इंपैक्ट हुआ था, ये सारी चीजें आप यहाँ पे डिस्कस करोगे। फिर डिजिटल इंडिया का जो कैंपेन था उसके क्या बेनिफिट्स रहे हैं, क्या नुकसान रहे हैं, जो कंपनीज आई हैं जियो जैसी, इंटरनेट का जो इतना इन्वॉल्वमेंट बढ़ रहा है उसके क्या क्या बेनिफिट्स हो रहे हैं। लास्ट में जो एक और इंपॉर्टेंट टॉपिक मैंने निकाला है, क्रिप्टो करेंसी। आपको पता है बिटकॉइन हो गया या फिर काफी सारी अदर क्रिप्टो करेंसीज थी, वो अभी काफी ज्यादा न्यूज में थी, पहले बहुत ज्यादा प्राइसेस बढ़े फिर गिर गए, तो इनका क्या कोई फ्यूचर है, जो ब्लॉकचेन टेक्नोलॉजी है उसका क्या रोल है। तो भाई करंट जीडी अगर आप इंप्रूव करना चाहते हो तो इन टॉपिक्स के बारे में भाई अपना कंटेंट एक एक दो दो पैराग्राफ लिख लो, मेन में बुलेट पॉइंट्स लिख लो, ताकि भाई आपको पता रहे। एंड जब भी जीडी होता है आपको स्टार्टिंग में एक मिनट मिलता है, तो उस टाइम पे अपने सारे के सारे पॉइंट जॉट डाउन कर लो, ताकि जब आप डिस्कशन कर रहे हो उस टाइम भूल ना जाओ। तो जितने भी पॉइंट्स माइंड में आ रहे हो उस टाइम आपको एक पेपर और पेन मिलेगा, सब लिख लेना। आपको एक सजेशन और दूंगा, वो सजेशन ये है कि भाई अभी आने वाले टाइम में जब आपका जीडी नहीं है, एक न्यूज़पेपर लगा लो, चाहे वो इंडियन एक्सप्रेस लगा लो, चाहे वो मिंट लगा लो या हिंदू लगा लो, एंड इसका डेली एडिटोरियल पेज पढ़ा करो, क्योंकि एडिटोरियल पेज पढ़ोगे तो आप देखोगे आपके 90 टू 95% जीडी टॉपिक्स कवर हो जाएंगे, क्योंकि यहाँ पे आर्टिकल्स आते हैं ऑथर्स के and they write a lot. भाई काफी अच्छी अच्छी चीजें वो यहाँ पे लिखते हैं एंड आपको पता चलेगा किस तरह से अपनी स्टेटमेंट फ्रेम करने हैं, कैसे GD में बोलना है, किस तरह से फ्रेजेस यूज करने हैं। आप अच्छे अच्छे फ्रेजेस यूज करोगे कि red is the new blue, तो इस तरह से आप बातें करोगे तो भाई बहुत इंप्रेसिव लगता है। एंड जो एग्जामिनर है, जो इवेल्युएटर है, वो भी समझता है कि हाँ यार आप जानते हो कहाँ पे क्या फ्रेज यूज करना है। तो ये तो मैंने कुछ आपको करंट टॉपिक्स बताए। अब कुछ एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक की बात करता हूं। तो कुछ एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक क्या होते हैं? एब्स्ट्रैक्ट टॉपिक होते हैं जहां पे कोई टॉपिक में आपको खुद ही अपनी क्रिएटिविटी यूज करनी है, ठीक है। तो जैसे मुझे एक GD में मिला था topic ABC equal to X Y Z, तो मैंने इसको कैसे इंटरप्रेट करा, आपकी इंटरप्रिटेशन के ऊपर ही ये पूरा का पूरा टॉपिक है। तो मैंने कहा ABC equal to X Y Z है, इसका क्या मतलब हुआ कि एबीसी जो है वो स्टार्टिंग के अल्फाबेट्स हैं, एक्स वाई जेड जो है वो लास्ट के अल्फाबेट्स हैं। तो चाहे आपकी एंडिंग अच्छी हो जाए, चाहे आपकी स्टार्टिंग अच्छी हो जाए, it is one and the same thing. ये आपकी एक इंटरप्रिटेशन थी। सेकंड इंटरप्रिटेशन क्या थी, मैंने कहा ए जो है that is a vowel and X Y Z क्या है, these are consonants. तो मैंने कहा यही हमारी कंट्री का भी डोमेन है। हम लोग क्या करते हैं, हमारी कंट्री में डिफरेंट रिलीजन्स है, डिफरेंट कास्ट है, but at the end of the day हमारा कॉन्स्टिट्यूशन क्या कहता है, सब लोग इक्वल हैं। तो ये उस बात को भी रिप्रेजेंट कर रहा है। तो इस तरह से आपको इंटरप्रिटेशन निकालनी है, और अगर आपने ऐसी दो या तीन इंटरप्रिटेशन निकाल दी तो भाई आपका सिलेक्शन यहाँ पे डन है। अब जैसे red is blue, red is red, blue is blue, तो यहाँ पे मेरे दिमाग में क्या आता है, मेरे को डोमिनोज का लोगो याद आ रहा है, जहां पे डोमिनोज जो है वही रेड कलर भी है, ब्लू कलर भी है। तो यहां से मैं डोमिनोज को कनेक्ट कर सकता हूं एंड फिर मैं क्या बोल सकता हूं, blue is majorly dominated by Domino's, red is Pizza Hut, and never the two shall meet. These two are different categories, these two are different market segments. Domino's target करता है मिडल सेगमेंट को, पिज्जा टारगेट कर रहा है टॉप प्रीमियम कस्टमर्स को, तो उन दोनों का मार्केट अलग है, टारगेट ऑडियंस अलग है, तो they will never ever meet. तो ये एक इंटरप्रिटेशन है। समझ रहे हो मेरी बात, रिलेट कर पा रहे हो? बहुत बढ़िया। तो इस तरह से और टॉपिक डिस्कस करते हैं, जैसे rat is better in the cat race. यहाँ पे आप क्या पॉइंट्स बोल सकते हो, यहाँ आप बोल सकते हो कि रैट क्यों बेटर है कैट रेस में, क्योंकि रैट जो होता है वो छोटा होता है, they can run through small spaces. फिर आप क्या कहते हो, रैट जो है वो क्या है, वो अंडरडॉग है, and underdog is the winner. आप एग्जांपल लो वर्ल्ड कप का कि वेस्ट इंडीज अंडरडॉग था बट तब भी वो जीत गया है ना, जो टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप हुआ था। उसके बाद आप क्या बोल सकते हो, डार्क हॉर्स इज सक्सेसफुल, ठीक है, rat is better in the cat race. 1983 world cup India won it despite कि इंडिया जो था वो डार्क हॉर्स था, ठीक है। तो उसके बारे में आप डिस्कशन कर सकते हो। अब यहाँ पे आप डिफरेंट इंटरप्रिटेशन क्या ले सकते हो, याद करो टॉम एंड जेरी। तो टॉम एंड जेरी भी आप यहाँ पे डिस्कस कर सकते हो कि कैसे भाई जो एक रैट है वो परेशान कर देता है टॉम को, एंड इस तरह से आप कुछ कुछ इंटरप्रिटेशंस कर सकते हो, ठीक है। फिर hard work and smart work तो आपको आइडिया है ही। फिर frog in a well, frog in a well में आप क्या क्या पॉइंट्स बोल सकते हो। फ्रॉग इन अ वेल क्या रिप्रेजेंट कर रहा है कि एक वेल है उसके अंदर भाई एक फ्रॉग है, तो ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, ये रिप्रेजेंट कर रहा है आपकी लिमिटेड थिंकिंग को, लिमिटेड थॉट प्रोसेस को। साथ में और क्या इंटरप्रिटेशन यहां से आ रही है कि फ्रॉग जो है वो बाहर क्यों नहीं निकल रहा वेल से, क्योंकि भाई वो कन्फाइड है, उससे भाई ये वेल सेफ लगता है तो वो सेफ प्लेस में है। बट क्या वो अवेयर है आउटसाइड वर्ल्ड का? He is not aware of the outside world. तो frog in a well represents a creature who is not Aware of the outside. आप इसको किससे रिलेट कर सकते हो? आप रिलेट कर सकते हो इसे बुक वॉर्म से। बुक वॉर्म जो होते हैं, जो बच्चे होते हैं जो सिर्फ पढ़ते रहते हैं, जिन्हें कुछ मतलब नहीं होता दुनिया में, they are not very successful. कुछ कुछ होते हैं, बट अगर आपकी लिमिटेड थिंकिंग है, लिमिटेड थॉट प्रोसेस है, एंड अगर आपको दुनिया के बारे में कुछ नहीं पता, सिर्फ आपको बुक्स के बारे में पता है, then it means that you are a frog in the well. समझ रहे हो ये चीज? इसका मतलब और क्या क्या हुआ? इसका मतलब ये भी हुआ कि भाई जो फ्रॉग्स बाहर है वेल के, they are more successful, they are risk takers. तो भाई रिस्क टेकर्स है। साथ में फ्रॉग इन अ वेल ये भी रिप्रेजेंट करता है कि आपके पास जो अवेलेबल है उससे आप कभी सेटिस्फाइड नहीं रहने चाहिए। You should always strive to do something better. ठीक है, यहाँ पे ये सारे पॉइंट्स निकल के आ गए हैं। अब इसके बाद और क्या क्या हमारे पास टॉपिक्स हैं, ये जितने भी टॉपिक्स हैं, नाइस गाइस फिनिश लास्ट, इसमें आप क्या क्या एग्जांपल ले सकते हो? आप एग्जांपल ले सकते हो कि भाई जो भी अच्छे लोग होते हैं उनको हमेशा लास्ट, आज के में जो सक्सेसफुल है वो वही है जो स्मार्ट है, जो करप्ट है वो आगे जा रहे हैं। तो इसका मतलब इस कंट्री में क्या नाइस गाइस हमेशा फिनिश लास्ट होते हैं। बट यहाँ पे आप और क्या क्या चीजें बता सकते हो कि लॉन्ग रन में ऐसा नहीं होता, eventually good things happen and good things will happen. तो ये सारे पॉइंट्स यहाँ पे आप ड्रॉ कर सकते हो। फिर आपके पास भाई एक टॉपिक है, enemies make you stronger, allies make you weaker. तो यहाँ पे आपको कुछ पॉइंट्स लेके आने हैं जहां पे आपको ये बताना है कि जब आपके पास एनिमीज होते हैं तो enemy is the biggest teacher, ठीक है। और कुछ कुछ यहाँ पे आप कोट्स बोल सकते हो, वो कोट्स क्या क्या हो सकती है, a true friend should be true criticiser as well. या फिर आप यहाँ पे एक कोट यूज कर सकते हो, keep your allies close but your enemies more closer, ठीक है। तो ये काफी सारे पॉइंट्स हैं जो आप डिस्कस करोगे। यहाँ पे आप बताओगे जब एनिमीज होते हैं तो कंपटीशन होता है, कंपटीशन की वजह से हम भाई बहुत ज्यादा अपना बेस्ट परफॉर्म करते हैं, जिससे हमारी परफॉर्मेंस, हमारा ट्रू पोटेंशियल बाहर निकल के आता है। फिर आप यहाँ पे ये बता सकते हो in case of enemy you are mentally prepared, but in case of allies you are not mentally prepared. फिर आप यहाँ पे क्या एग्जांपल ले सकते हो, आप रामायण का एग्जांपल ले सकते हो कि भाई रावण को उसके एनिमी ने नहीं हराया, उसके एलाई विभीषण ने हराया। तो ये सारे जो पॉइंट्स हैं वो आप यहाँ से निकाल सकते हो, ठीक है। आप बात समझ रहे हो। फिर आपको एक टॉपिक दिया मैंने यहाँ पे ब्लैक बॉक्स। ब्लैक बॉक्स अगर आप देखोगे, नाम इसका ब्लैक बॉक्स है लेकिन कलर इसका ऑरेंज होता है, तो इसका मतलब जो दिखता है वो होता नहीं है। ये आप इंटरप्रिटेशन दे सकते हो कि हमेशा जरूरी नहीं है जो भी आपने देखा वही सच हो, इसकी इंटरप्रिटेशन कुछ और भी हो सकती है। साथ में ब्लैक बॉक्स सुनते हैं हमारे दिमाग में वर्ड आता है सीक्रेट टाइप का कुछ है, तो इसका मतलब ब्लैक बॉक्स का पर्पस क्या है कि कुछ सीक्रेट इंफॉर्मेशन डालने के लिए। तो आपका भाई ब्लैक बॉक्स कौन है जिसके पास सब कुछ नॉलेज है, तो आपका ह्यूमन ब्लैक बॉक्स होगा कोई। या फिर आप इसकी थर्ड इंटरप्रिटेशन क्या ड्रॉ कर सकते हो, आप थर्ड इंटरप्रिटेशन ड्रॉ कर सकते हो कि ब्लैक बॉक्स फ्लाइट्स वगैरह में यूज होता है एंड इसका पर्पस क्या है कि कल को अगर फ्लाइट कोई मिस हो जाए एंड ये ब्लैक बॉक्स मिले तो इसमें पूरी पूरी रिकॉर्डिंग होती है ताकि ये पता चल जाए कि इस फ्लाइट के साथ क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था। इसका मतलब आपकी भाई जो पर्सनल डायरीज होती है, जो लोग डायरी लिखते हैं या जो लोग ब्लॉग लिखते हैं, that is something a sort of black box, ठीक है। अब यहाँ पे नेक्स्ट टॉपिक मैंने दिया two plus two equal to five, this is again abstract topic. हम सबको पता है two plus two equal to four होता है, बट टू प्लस टू अगर मैं फाइव लिख रहा हूं, इसका मतलब मैं क्या कर रहा हूं, I am thinking out of the box, I am trying to read between the lines, मैं कुछ नया करने की कोशिश कर रहा हूं, तो दिस रिप्रेजेंट क्रिएटिविटी, ठीक है। तो ये काफी सारी चीजें हैं, मैंने आपको कुछ टॉपिक बताए हैं जिस पर आप कंटेंट तैयार करोगे, तो इस टाइप के टॉपिक पर आप कंटेंट तैयार करोगे एंड थोड़ा बोलना सीखोगे कि कैसे अपने आप को प्रेजेंट करता है, then definitely you can perform really well in a group discussion. I hope आपको वीडियो अच्छा लगा है, काफी आपने यहाँ से वैल्यूज ड्रॉ करे हैं, कुछ कुछ इन्फ्लुएंसेस आपको मिले होंगे कैसे बोलना है कैसे नहीं बोलना।